हेलो दोस्तों, हम चैप्टर नंबर फोर पढ़ रहे थे जिसका नाम था द्विघात समीकरण quadratic equation. पिछली कक्षा में हमने प्रश्नावली चार पॉइंट एक कंप्लीट कर ली है, जिसकी लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज हम प्रश्नावली चार पॉइंट दो देखने वाले हैं। इसमें पहला क्वेश्चन अपने को दे रखा है, गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात कीजिए। अपने को मूल निकालने हैं इनके सभी के। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन इसमें दे रखा है एक्स स्क्वायर माइनस के तीन एक्स माइनस के दस इक्वल टू जीरो। तो पहला क्वेश्चन इसमें दोस्तों दे रखा है एक्स स्क्वायर माइनस के तीन एक्स माइनस के दस। पहले इसके क्या करेंगे, फैक्टर करेंगे। इसको और इसको आपस में मल्टीप्लाई करने पर अपने पास दस आने चाहिए और जोड़ने या घटाने पे अपने पास तीन आने चाहिए। तो ऐसी कोई दो संख्या देखनी है अपने को। मैंने आपको पिछली कक्षा में बताया था दो की एक्सरसाइज में, अगर आपको टुकड़े करने नहीं आते तो इनको आपस में गुणा करने पर दो को एक के साथ गुण, दस को एक के साथ गुणा करेंगे तो दस आएंगे और दस के आप फैक्टर कर लो, यहाँ से दो का भाग लगा दूँ, यहाँ से अपने पास कितना आया पाँच, फिर यहाँ में पाँच में पाँच का ही भाग लगेगा, यहाँ से अपने पास एक, तो हम बोल सकते हैं इसके टुकड़े दो और पाँच होंगे। अब प्लस और माइनस होंगे वो आपको डिसाइड करना। यहाँ पे जो चिन्ह है वो संख्या बड़ी होनी चाहिए, तो माइनस है तो माइनस वाली संख्या यहाँ से माइनस के पाँच अक्स लिख देंगे। अब माइनस के पाँच बच रहे हैं तो प्लस के दो होने हैं। अब माइनस पाँच में से हम दो घटाएंगे तो अपने पास कितने बचेंगे, तीन, तो इसके ये फैक्टर होंगे। बाकी जो संख्या बची है वो सेम एक्स स्क्वायर माइनस के दस इक्वल टू जीरो। अब इसे सोल्व करेंगे। इन दोनों में से देखो दोस्तों क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ से भी एक्स है, एक्स स्क्वायर का मतलब है एक्स स्क्वायर को हम लिख सकें एक्स इंटू एक्स, तो यहाँ से एक एक्स कॉमन आ जाएगा, एक्स एक्स माइनस यह बाहर चला गया, यहाँ से एक एक्स बचा माइनस यहाँ से फाइव। ऐसे ही सेकंड यहाँ से करेंगे तब प्लस यहाँ से अब दस को क्या लिख सकते हैं, दो गुणा पाँच, तो इसमें दो भी है और इसमें भी दो है, तो यहाँ से दो कॉमन ले लेते हैं, एक्स माइनस यहाँ से पाँच। कहने का अर्थ है दो का भाग लगाने दस में तो अपने पास पाँच आ जाएंगे, दो ये बाहर निकला, यहाँ एक्स बचा माइनस का माइनस, और दस में से दो गुणा पाँच लिख सकते हैं, तो पाँच तो यह ये रहा और दो बाहर निकल गया, इक्वल टू यहाँ से आ गया अपने पास जीरो। अब इन दोनों से देखो ये कॉमन आ रहा है, तो एक्स माइनस फाइव और अंदर क्या बचेगा, यहाँ से एक्स प्लस दो, एक्स प्लस के दो इक्वल टू जीरो। अब दोनों को हमने इक्वल टू को जीरो के इक्वल टू रखना है यहाँ से, तो यदि X minus five equal to zero, एक बार इसके जीरो, एक बार इसके, एक्स प्लस दो बराबर जीरो। अब यहाँ से एक्स बराबर ये राइट साइड में जाएगा अपने पास, तो यहाँ से हो जाएगा पाँच, क्योंकि साइन बदलेंगे। और यहाँ से अपने पास एक्स और ये राइट साइड में जाएगा तो प्लस है तो नेगेटिव हो जाएगा, यहाँ भी साइन चेंज होगा, तो यहाँ से एक्स बराबर आ गया अपने पास माइनस के दो। तो पहला क्वेश्चन अपना कंप्लीट हुआ, एक्स के हमने दोनों मूल निकाल लिए हैं जो हमने क्वेश्चन में दे रखा था अपने पास। अब क्वेश्चन नंबर हम सेकंड करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड अपने को दे रखा है दो, दो x square plus x minus के छः इक्वल टू जीरो। अब इसे सोल्व करते हैं, इसके भी वही मूल निकालने अपने को, एक्स के दो वैल्यू निकलेंगी तो इसके फैक्टर करते हैं। छः को दो के साथ गुणा करेंगे क्योंकि लास्ट लास्ट वाला गुणा होता है आपस में, तो छः को दो के साथ गुणा करेंगे, इसका कोफिशिएंट इसका गुणांक के साथ गुणा होता है हमेशा ये, तो छः को दो के साथ गुणा करेंगे तो यहाँ होंगी बारह। अब बारह के फैक्टर करने हैं अपने को कि अपने पास एक ही आना चाहिए क्योंकि एक्स के साथ एक है यहाँ पे गुणा पे, ऐसी दो संख्या लेनी है ये आ जाए अपने पास। तो हम बारह के फिर ऐसे फैक्टर बनाएंगे तो यहाँ से दो और दो को आपस में करेंगे तो छः, दो का भाग बारह में लगाएंगे छः बार, फिर दो का भाग तो यहाँ से आ जाएंगे तीन बार और तीन में तीन, ये एक। अब देखो दोस्तों दो तीन दूनी छः, छः गुणा दो कितने होते हैं, बारह तो होते हैं, लेकिन छः में से दो घटाएंगे तो अपने पास चार आते हैं। तो एक बार इस इसको मिला के देख लो, दो दो कितने हो गए चार, और चार और तीन कितने होते हैं बारह, और चार में से तीन घटाएंगे तो कितने बचेंगे एक। इसका मतलब ये फैक्टर होगा अपना, दो दो को मिला लिया चार, यहाँ से तीन, तो अपने फैक्टर हो गए दो एक्स स्क्वायर प्लस, अब जो संख्या बड़ी उसी का साइन आएगा, यहाँ से प्लस है तो प्लस के चार बड़ी वाली चार, यहाँ से एक्स माइनस के तीन एक्स, क्यों? क्योंकि अपने को एक्स का एक बचाना है तो ये प्लस का किया इसलिए माइनस का किया, चार में से एक हटाएंगे तो एक बचेगा और माइनस के छः इक्वल टू जीरो। अब इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है उसको बाहर निकालेंगे, यहाँ से अपने पास दो कॉमन आ रहा है, इसमें ये एक एक्स कॉमन आ रहा है, इसमें भी दो और एक्स कॉमन आ रहा है, जो दोनों में कॉमन आना चाहिए। तो यहाँ से अपने पास बचा एक एक्स, दो बाहर निकल गया, एक एक्स बाहर निकल गया, प्लस यहाँ से अपने पास दो निकल गया बाहर, यहाँ दो बचा और एक्स बाहर निकल गया। यहाँ से एक माइनस कॉमन ले लें क्योंकि अपने को अंदर प्लस बनाना, सेम यही संख्या अंदर भी बनेगी, तो यहाँ से हम लेंगे तीन कॉमन, यहाँ से x, जैसे माइनस कॉमन लिया तो अंदर वाली साइन बदलेंगी तो माइनस किसमें होगा कन्वर्ट, प्लस में। और छः को हम लिख सकते हैं छः को दो गुणा तीन ऐसे, तो दो तो तीन तो बाहर निकल गया, अंदर क्या बचा दो इक्वल टू। अब देखो दोस्तों ये भी सेम है और ये भी सेम है, यहाँ से फिर कॉमन आ जाएगा एक्स प्लस दो कॉमन आ गया बाहर, अंदर क्या बचा दो एक्स यहाँ से और माइनस के तीन इक्वल टू जीरो। अब दोनों को यदि एक्स प्लस दो इक्वल टू जीरो और यहाँ से एक तो जीरो यहाँ से कर लिया हमने और दूसरा दो एक्स माइनस के तीन इक्वल टू जीरो, यहाँ से एक्स प्लस, अब ये राइट साइड में जाएगा तो क्या होगा माइनस का, तो बराबर माइनस के दो, और यहाँ से दो एक्स ये बराबर के इक्वल टू में जाएगा, उधर जाएगा तो साइन चेंज होगा, तो ये हो जाएगा अपने पास प्लस के माइनस था प्लस में तीन, और एक्स की वैल्यू निकालनी है तो अपने पास हो जाएगा थ्री और ये डिवाइड में चला जाएगा भाग में बराबर, तो एक्स बराबर अपने पास क्या आया तीन बट्टे दो और एक्स बराबर माइनस के दो, ये अपना आंसर। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड करते हैं। थर्ड क्वेश्चन अपने को दे रखा है, थर्ड पार्ट अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस के सात एक्स और प्लस के five root two x five root two equal to zero. अब इसके फैक्टर करने दोस्तों अपने को, इसके फैक्टर कैसे करेंगे देखो कैसे करते हैं, इसको और इसको गुणा करते हैं आपस में, तो पाँच तो यहाँ से अपने पास हो गया, यहाँ से गुणा करने पर पाँच, और अंडर रूट दो को अंडर रूट के दो के साथ गुणा करेंगे, पहले साथ में पूरा लिख लेते हैं अंडर रूट दो, ये संख्या और ये, इसको अंडर रूट दो के साथ। देखो दोस्तों यहाँ से पाँच और अंडर रूट दो अंडर रूट जब भी गुणा होंगे आपस में, आधी पावर आधी पावर, जैसे दो के पावर आधी है, ये भी दो के पावर आधी है, तो दो दो इनका बेस तो एक हो जाता, आधा आधा कितना हो जाता है एक, अर्थात दो बन जाते हैं वो। कहने का अर्थ है कभी भी दो संख्या एक जैसी दिखे अंडर रूट में, उनमें से एक संख्या लिख दो, अंडर रूट दो अंडर रूट दो, उसको लिख दो केवल दो। अब पाँच को दो के साथ गुणा किया दस, जैसे अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन को गुणा करेंगे तो इन दोनों में से एक लिख दो तीन, अंडर रूट हटा के।
तो पाँच गुना दो कितने हो गए, दस। अब यही अपने को यहाँ देखना है। अब दस बने अपने पास इन गुणा करने पर, और फैक्टर अपने को पता लग ही जाएगा कैसे निकालने अपने को। दो के साथ भाग लगाएंगे, यहाँ कितने बचे पाँच, और पाँच में पाँच का भाग लगाएंगे तो एक, तो कितने बचे दो और पाँच। अब अपने को दोनों ही प्लस के चाहिए, तो पाँच और प्लस दोनों ही प्लस के, क्योंकि सात तभी तो बनेंगे, पाँच और दो सात। तो यहाँ से हम लिखते हैं अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस, यहाँ से लिखे पाँच एक्स प्लस के दो x plus five under root दो इक्वल टू जीरो। अब सेकंड स्टेप, अब दोस्तों इसको ये टू वाली इस स्टेप को यहाँ भी ले आओ, चाहे यहाँ भी आप कॉमन ले सकते हो, इसको चेंज कर लो एक बार। अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर ज़्यादा इजी रहेगा, टू एक्स, यहाँ से हम कर दो फाइव एक्स प्लस के five under root two equal to zero यहाँ से अंडर रूट दो और दो को हम क्या लिख सकते हैं, दो को हम लिख सकते हैं अंडर रूट दो इंटू अंडर रूट दो, ऐसे लिख सकते हैं। तो अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस दो अंडर रूट दो गुणा अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो एक्स। एक स्टेप एक्स्ट्रा लिखिए दोस्तों, यहाँ से आपको ज़्यादा समझ में आएगा, इजी। देखो दोस्तों अंडर रूट दो यहाँ से कॉमन आ जाएगा, एक एक्स यहाँ से कॉमन आ जाएगा, अपने पास एक बचेगा यहाँ से एक्स, और यहाँ से अपने पास अंडर रूट दो बाहर निकल गया, एक एक्स बाहर निकल गया, तो पीछे क्या बचा अपने पास अंडर रूट दो। फिर देखो एक बार यहाँ से अंडर रूट दो बाहर, यहाँ से एक्स बाहर, यहाँ से भी अंडर रूट दो और एक्स दोनों बाहर, तो पीछे क्या बचा अंडर रूट दो। ऐसे यहाँ से दोनों में से क्या कॉमन आ रहा पाँच, यहाँ से पाँच ही कॉमन आ रहा है पाँच, अंदर क्या बचा एक्स प्लस अंडर रूट दो इक्वल टू जीरो। अब दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है यहाँ से एक्स प्लस अंडर रूट दो, अंदर क्या बचा अपने पास अंडर रूट अंडर रूट दो एक्स और प्लस पाँच, यहाँ इक्वल टू जीरो। अब यदि दोनों के इक्वल टू जीरो करते हैं, x plus under root two equal to zero और यहाँ से under root two x plus five equal to zero, यहाँ से एक्स बराबर ये राइट साइड में जाएगा तो माइनस का अंडर रूट दो, एक्स की एक वैल्यू अपने पास निकल गई। दूसरी वैल्यू यहाँ से अंडर रूट दो एक्स राइट साइड में जाएगा तो प्लस माइनस में कन्वर्ट और एक्स बराबर माइनस के पाँच और ये डिवाइड में चला जाएगा अंडर रूट दो भाग में। तो ये अपने पास फाइनल आंसर एक्स की मूल निकल गए। अब इसका थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड पार्ट अपने को दे रखा, फोर्थ पार्ट सॉरी, फोर्थ पार्ट अपने को दे रखा दो एक्स स्क्वायर माइनस के एक्स प्लस एक बटे आठ इक्वल टू ज़ीरो। अब इसे सोल्व करते हैं। यहाँ से दोस्तों इसको पहले भिन्न के रूप में इसे सरल करेंगे, तो इसके नीचे हमने ले लिया इसका लघुत्तम आठ, ये इसके नीचे एक, इसके नीचे एक। अब एक का आठ में भाग लगाएंगे आठ बार, आठ को दो के साथ गुणा करेंगे तो सोलह एक्स स्क्वायर माइनस एक को आठ के साथ गुणा करेंगे आठ और आठ को एक्स के साथ गुणा करेंगे तो आठ एक्स प्लस एक का आठ का भाग आठ में लगाएंगे एक बार और एक को एक के साथ गुणा करेंगे एक इक्वल टू ज़ीरो। अब दोस्तों ये इक्वल टू की तरफ चला गया, जीरो हो गया, तो यहाँ से बचा सोलह एक्स स्क्वायर माइनस के एट एक्स प्लस एक इक्वल टू जीरो। जीरो के साथ कोई भी संख्या गुणा में जाएगी तो वो संख्या क्या होगी, जीरो। अब इसे सोल्व करेंगे, अब इसके फैक्टर बनाएंगे, सोलह को एक के साथ गुणा करेंगे तो सोलह बने अपने पास। अब दोस्तों अपने पास फैक्टर कितने बनेंगे, आठ के, चार और चार। आप बनाना चाहते हो तो वैसे वही मेथड आपका, दो का भाग लगाएंगे तो अपने पास आठ, फिर दो का भाग लगाएंगे चार, फिर दो का भाग चार, चार आ गया, फिर दो का भाग लगाएंगे तो एक। तो देखो दो और दो, क्योंकि पहले दो और ये तीन लेंगे तो दो गुणा दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह तो बन जाएंगे, लेकिन आठ में से दो घटाएंगे तो अपने पास कितने बचेंगे, आठ में से दो घटाएंगे अपने पास बचेंगे छः, और आठ में दो जोड़ेंगे तो बनेंगे दस, तो ये फैक्टर तो नहीं बनेगा। फिर अपने पास दो मिलाएंगे, दो और दो अर्थात चार और चार, चार और चार को गुणा करेंगे तो अपने पास सोलह बन रहे हैं, बराबर सोलह, और चार में से चार दोनों जोड़ेंगे तो अपने पास क्या बन रहे हैं, आठ। इसके लिए मतलब ये परफेक्ट अपना। तो यहाँ से अगर आपको डायरेक्ट आता तो यहीं से कर सकते हैं आप, सोलह एक्स स्क्वायर माइनस के चार एक्स माइनस के चार एक्स। आपकी बार जोड़े क्यों हैं, क्योंकि दोनों ही माइनस माइनस के हैं, क्योंकि अपने को माइनस के आठ लाने हैं, तो जोड़ेंगे तभी तो अपने पास एट बचेंगे माइनस के, इक्वल टू और यहाँ से प्लस का एक बराबर जीरो। इन दोनों से अपने पास क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ से अपने पास चार, क्योंकि सोलह को हम चार इंटू चार लिख सकते हैं ऐसे, फोर मल्टीप्लाई फोर, तो एक चार तो बाहर निकल गया, अंदर क्या बचा एक फोर, और ये एक्स एक और बाहर निकाल लेंगे तो अपने पास चार एक्स दोनों में इसको में निकालेंगे तो एक तो बचेगा चार, और यहाँ से एक्स माइनस चार एक्स बाहर निकल गया, यहाँ से बचा एक। अब दोस्तों ये अपने पास माइनस तो अंदर भी माइनस रहेगा, कन्फर्म है, तो यहाँ से माइनस कॉमन ले लेते हैं, और इसके पास दोनों के पास एक एक तो है ही, एक कॉमन ले लेते हैं। तो अपने पास लेंगे, इसके पास क्या बचेगा, अंदर से चार एक्स, और माइनस कॉमन बाहर लिया है तो अंदर वाला साइन चेंज होगा, तो माइनस प्लस वाला क्या हो गया, माइनस एक इक्वल टू जीरो। अब इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, फोर एक्स माइनस के वन इक्वल टू, और एक यहाँ से बाहर निकल गया तो अंदर बचा four x minus one equal to zero. अब दोनों के लिए सेम है अपने पास, यदि Four x minus one equal to zero और यहाँ से four x minus one equal to zero. तो फोर एक्स बराबर अपने पास ये राइट साइड में जाएगा अपने पास, क्या आ गया ये, यहाँ आएगा अपने पास प्लस का वन और एक्स बराबर यहाँ से आ गया अपने पास वन बाई फोर, ये डिवाइड में जाएगा। ऐसे यहाँ फोर एक्स राइट साइड में वन और एक्स बराबर वन बाई फोर, ये इसके क्या निकल गए मूल। ये इसके फोर्थ पार्ट के आंसर। आप करते हैं फिफ्थ पार्ट। अब लास्ट पार्ट फर्स्ट में अपने पास लास्ट पार्ट दे रखा अपने पास पाँच का, सौ एक्स स्क्वायर माइनस के बीस एक्स प्लस का एक इक्वल टू ज़ीरो। अब इसे सॉल्व करते हैं। इसे सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, वही सेम रूल, इसको इसको आपस में गुणा करेंगे, पहली टर्म और लास्ट टर्म को। इन दोनों को गुणा करने पे अपने पास क्या है, सौ को एक के साथ गुणा करेंगे तो अपने पास बचे सौ को। सौ के ऐसे दो फैक्टर करने हैं, मल्टीप्लाई करने पे तो सौ आ जाए और घटाने और जोड़ने पर अपने पास बीस बचे। तो सौ के अपने पास देखो दोस्तों कितने बने, दस और दस। अब इन दोनों को गुणा करेंगे तो यहाँ से दस गुणा दस सौ बन जाएंगे और दस और दस जोड़ेंगे तो आपस में क्या बन जाएंगे, बीस बन जाएंगे। यही अपने को फैक्टर चाहिए थे। अब सौ एक्स स्क्वायर बीस को लिख सकते हैं माइनस के दस और माइनस के दस और एक्स एक्स, क्योंकि अपने को माइनस के बीस बनाने हैं तो माइनस के दस और माइनस के दस कितने हो गए, माइनस के बीस प्लस का एक इक्वल टू जीरो। अब इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा अपने पास, सौ को हम लिख सकते हैं दस गुणा दस, तो यहाँ पे एक दस और एक एक्स, यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे, अंदर क्या बचेगा एक एक्स और एक क्या बचेगा यहाँ से दोस्तों दस, क्योंकि दस एक्स हमने कॉमन ले लिया, क्योंकि सौ को हम दस गुणा दस लिख सकते हैं, यहाँ लिखा है एक दस बाहर चला गया, एक एक्स बाहर चला गया, अंदर क्या बचा एक दस बचा और एक एक्स बचा। ऐसे माइनस दस एक्स बाहर निकल गया, अंदर बचा एक। अब यहाँ से कॉमन क्या लेंगे, अब दोस्तों इसमें से कोई को कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा और अंदर ऐसी स्टेप बनेगी सेम टू सेम, तो यहाँ से माइनस कॉमन ले लेते हैं क्योंकि अंदर अपने को माइनस बनाना है। यहाँ से एक, इसके पास भी एक है, इसके पास भी एक है, तो यहाँ से दस एक्स और माइनस एक इक्वल टू जीरो। अब इन दोनों से क्या कॉमन है, सेम दस एक्स माइनस का एक कॉमन अपने पास, अंदर क्या बचा फिर ये दोनों बाहर निकल गए, अंदर बचा अपने पास दस एक्स और यहाँ से माइनस का एक इक्वल टू जीरो। अब दोनों को यदि यदि दस एक्स माइनस का एक बराबर जीरो और सेकंड स्टेप यहाँ से दस एक्स माइनस का एक इक्वल टू यहाँ से भी जीरो, दोनों के लिए सेम ही आएगी। अब देखो दोस्तों दस एक्स बराबर अपने पास माइनस प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट साइड में जाएगा तब, और x बराबर अपने पास एक और ये भाग में चला जाता है, तो यहाँ से आ गया x बराबर एक बट्टे दस। ऐसे यहाँ दस एक्स बराबर सेम ही रहेगा एक, और x बराबर यहाँ से आ गया अपने पास एक बट्टे दस। अब दे, अब देखिए दोस्तों हमने 4.2 के और फिफ्थ पार्ट थे फर्स्ट के हमने कंप्लीट देख लिए हैं। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों।